बिहार में हो रही सेकंड फ़ेज़ की बीपीएससी के माध्यम से टीचर रिक्रूटमेंट का एडवर्टीजमेंट जारी कर दिया गया है। आवेदन की तिथियों की भी घोषणा कर दी गई है और परीक्षा तिथियों की भी घोषणा कर दी गई है। इन सबके बीच में सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या CTET APPEARING वाले को मौका मिलेगा? बीएड और डीएलएड जिनका कंप्लीट नहीं है और जिनका APPEARING में है, क्या उनको मौका मिलने जा रहा है अथवा नहीं? डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप इस शिक्षक भर्ती का पार्ट होना चाहते हैं तो इस शिक्षक भर्ती का पूरा कवरेज आपको इस चैनल पर मिलेगा। और मेक श्योर कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, क्योंकि जब तक आप शिक्षक नहीं बन जाएँगे ये चैनल आपके साथ हमेशा खड़ा रहेगा। अब बात करते हैं CTET APPEARING वाले को मौका मिलेगा या नहीं। सेम सिचुएशन अगर आप केवीएस पर देखें तो केवीएस पीआरटी 2019 में जो वैकेंसी आई थी उसमें CTET APPEARING वाले को मौका दिया गया था। उसके बाद से उस रिक्रूटमेंट में जो भी केवीएस ने महसूस किया हो, उसके बाद से जब 2022 में वैकेंसी आती है, जिसकी परीक्षा 2023 में हुई थी और अभी इंटरव्यू उसके होने प्रस्तावित है, उस नोटिफिकेशन में APPEARING वाले को मौका नहीं दिया गया। अब इसी प्रकार से बीपीएससी में देखिए, बीपीएससी में क्या होता है कि इस बार APPEARING वाले को मौका दिया गया और बहुत ज़्यादा विवाद इसको लेकर के मचा था। जो CTET ऑलरेडी क्वालिफाइड हैं, जो बीएड डीएलएड ऑलरेडी कंप्लीट थे, वो लगातार इसका विरोध कर रहे थे और ऐसे काउंसलिंग के दौरान ऐसी बहुत सारी समस्याएँ आई हैं APPEARING वाले को लेकर के, क्योंकि इनको फिल्टर आउट किए बिना रिजल्ट घोषित किया गया, जिसको लेकर के लगातार बीपीएससी पर सवाल उठ रहे हैं। इन सबको देखते हुए बीपीएससी निश्चित तौर पर इन सभी बातों पर विचार जरूर करना चाहेगी कि APPEARING वालों को इस बार मौका दिया जाए अथवा नहीं। हालांकि इसका दूसरा पक्ष भी है, APPEARING वालों को मौका का सवाल तो तब उठेगा जब CTET इसके संबंध में ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाल दे। हालांकि ये मोस्ट प्रोबेबल है कि सीबीएसई बोर्ड के द्वारा CTET दिसंबर 2023 का नोटिफिकेशन प्रस्तावित है नवंबर मिड तक आना, और बीपीएससी के माध्यम से जो आवेदन की अंतिम तिथियों की घोषणा की गई है वो भी लगभग मिड नवंबर है। हालांकि उन तिथियों में बदलाव जरूर होगा अगर सर्वर में कुछ प्रॉब्लम होता है और आवेदन के लिए निश्चित तौर पर वो सभी चीज़ें होती हैं। और इसके लिए परीक्षा बीपीएससी वाली जो परीक्षा है वो दिसंबर में होना प्रस्तावित है, 7 से लेकर के 10 तारीख तक। तो अगर इसके बीच में आवेदन के प्रोसेस के बीच में अगर सीबीएसई बोर्ड CTET दिसंबर 2023 के लिए नोटिफिकेशन निकाल देता है, तब तो कम से कम आपके पास एक विकल्प रहेगा कि आप अपनी मांग को रखें, अगर नोटिफिकेशन में बातें नहीं भी मेंशन की गई हैं उसके बावजूद भी। लेकिन मान लीजिए नोटिफिकेशन ही नहीं आता है सीबीएसई बोर्ड के द्वारा, तब तब तो कोई संभावना ही नहीं रहेगी, क्योंकि बिहार राज्य सरकार ने अपने यहाँ बीटीईटी कराने से साफ मना कर दिया है। उनका साफ तौर पर यह कहना है कि जब सेंट्रल लेवल की जो सीबीएसई बोर्ड है, जब वो हर साल दो बार CTET की परीक्षा का आयोजन कर रही है और हमने हमारे यहाँ CTET को अलाउ कर दिया है, तो फिर हम अपने यहाँ बीटेट कंडक्ट नहीं कराएंगे। चूँकि सीबीएसई बोर्ड एसटीटी के पेपर का आयोजन नहीं करती है, इसलिए उन्होंने अपने यहाँ एसटीटी के पेपर का कंडक्ट पेपर को कंडक्ट करा लिया है सितंबर में, और उसके रिजल्ट की भी घोषणा हो चुकी है और उससे संबंधित जो भी अभ्यर्थी हैं वो पीजीटी और टीजीटी में अप्लाई करने के लिए पूरी तरीके से पात्र होंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सब कुछ डिपेंड करेगा कि सीबीएसई बोर्ड अपना नोटिफिकेशन इन तिथियों के बीच में जारी कर देता है अथवा नहीं। मान लीजिए बीपीएससी ने तिथि आवेदन लेना शुरू कर दिया और आवेदन की अंतिम तिथि समाप्त हो गई, उसके बाद अगर सीबीएसई बोर्ड अपना नोटिफिकेशन निकालती है तो फिर बीपीएससी अपना विंडो थोड़ी ओपन करेगी, क्योंकि इन्होंने एग्जामिनेशन की तिथि भी की भी घोषणा कर दी और वो दिसंबर में सात से लेकर के दस तारीख तक होना प्रस्तावित है। तो अगर एक बार विंडो क्लोज हो गया, आवेदन करने की तिथि खत्म हो गई बीपीएससी की, तो फिर अगर सीबीएसई बोर्ड नोटिफिकेशन भी निकाल देता है तो भी बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि उसके बाद बीपीएससी परीक्षा की तैयारियों में लग जाएगा, क्योंकि दिसंबर में इनको हर हाल में परीक्षा भी कंडक्ट करानी है। तो बेहतरीन मौका है सबके पास। और APPEARING वालों की अगर बात करें तो उनका अभी देखिए स्थिति 50-50 है। अगर सीबीएसई बोर्ड नोटिफिकेशन निकाल देता है बीच में तो एटलीस्ट आपके पास मौका तो रहेगा कि अगर नोटिफिकेशन में अगर आपको मौका नहीं दिया जाता है तो कम से कम आप दबाव बना सकते हैं, या फिर अगर आप कोर्ट का रुख करना चाहते हैं तो कोर्ट का रुख कर सकते हैं। लेकिन अगर नोटिफिकेशन ही नहीं आया तब तो सारी उम्मीदें खत्म हो जाएंगी। और जहाँ तक बात है BEd और DElEd को APPEARING को मौका देने के संदर्भ में, तो ये जब नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट डिटेल में आएगा उसके बाद ही चीज़ें और ज़्यादा स्पष्ट हो पाएंगी। हालांकि इस बार जो BPSC TRE के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया था उसमें जो जो गलतियां की गई हैं आयोग के द्वारा, निश्चित तौर पर वो उन सभी गलतियों से कुछ सीखते हुए, कुछ उसमें सुधार करते हुए एडवर्टीजमेंट को जारी करेंगे, और उसमें क्या-क्या सुधार किया जाता है ये भी देखने वाली बात होगी। तो CTET, BEd, DElEd APPEARING वाले को मौका मिलेगा या नहीं, ये सब कुछ डिपेंड करेगा। CTET वाला तो बिल्कुल मान करके चलिए कि सीबीएसई पर डिपेंड है कि सीबीएसई नोटिफिकेशन निकाल देता है अथवा नहीं उस तिथि के बीच में। और जहां तक BEd और DElEd APPEARING की बात है तो वो नोटिफिकेशन में ही बातें स्पष्ट हो पाएंगी, ठीक है। और बहुत बेहतरीन मौका है, बत्तीस हज़ार पदों पर अपर प्राइमरी की वैकेंसी आने जा रही है, जिसका इन हैंड सैलरी लगभग पैंतालीस हज़ार के आसपास आपको मिलेगा बिहार में। और ये वैकेंसी में BEd और DElEd वाले बिल्कुल एलिजिबल हैं, आप सभी के लिए बेहतरीन मौका है। और जहां अन्य राज्यों में वैकेंसीज नहीं आ रही है, यहां पर आप एक बेहतरीन विकल्प के तौर पर देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।